बिहार में शराब बंदी के खिलाफ बोलना भी अब खतरनाक हो सकता है ऐसा करने वाले लोग जाँच के दाइरे में आ सकते हैं सीम नितीश कुमार ने शुक्रवार को शराब बंदी को लेकर दिलाई जा रही शपत में ऐसे संकेत दिये हैं मकसद उन निताओं पर लगाम लगाना है जो लगतार शराब बंदी को खतम करने पर बयानवाजी कर रहे हैं इसमें विपक्ष के साथ ही सत्ता पक्ष के भी नेता विधायक शामिल है नितीश कुमार ने ऐसे लोगों को करीफटकार लगाई है पटना के ज्यान भवन में आयोजीत सपत ग्रहन के मुख्य समारों में उन्होंने मौजूद लोगों समेट सभी सरकारी कार्यालियों के अधिकारियों कड्मियों को शपत दिलाई नशा मुक्ती दिवस पर इस कारेक्रम का आयोजन मध निशेद और उत्पाद विभाग द्वारा किया गया था वही नितीश कुमार ने शपत ग्रहन को लेकर और शराब बंदी को लेकर क्या-क्या बाते कहीं आईए हम आपको बताते हैं उने कहा कि यदि कोई शराब बंदी के खिलाफ बोलता है तो उसकी भी जाच होनी चाहिए उनकी भी जाच हो कि आखिरवक किस आधार पर इस तरह का बयान दे रहा है कुछ बिजनेस कम्यूनीटी के लोग यह कह रहे हैं कि हम तो शराब बंदी के पक्ष में हैं लेकिन जो बाहर से लोग आते हैं उन्हें शराब परोसना चाहिए यह कहा का नियम है साहब की लोगों के स्वागत में शराब परोसा जाए यह बरदास्त नहीं किया जाएगा वही नितिश कुमार ने ये भी कहा कि सपत इसलिए कड़वार हैं ताकि फिर से एक बार मन मजबूत हो जाए कोई दाएंबाएं ना करे सरकारी तंत्र में यदि कोई गरबर करता है तो बरदास्त नहीं होगा जो नियम कानून है निश्चित रूप से एकसन लिया जाएगा पटना शहर में सबसे ज़्यादा गरबर होता है यहां पड़ यदि एकसन लिया जाएगा तो बाकी जगा पर लोग हिम्मत नहीं करेंगे एक जगा शादी में चला गया तो लोग मुद्दा बना रहे हैं लोगों से सूचना मिली तो मध निशेद विभाग के पदाधी काड़ी और पुलिस करमी गये थे जाच करना गुना है क्या कोई गरबर करेगा तो पकरा जाएगा यदि नहीं करेगा तो कोई बात नहीं यह तो करना ही परेगा सूचनाई मिलेंगी तो पुलिस और मध निशेद विभाग के लोग जाएंगे जो सूचनाई मिलती हैं 100% सूचना सही नहीं मिलती है लेकिन इसे मुद्दा नहीं बनाना चाहिए वही नितिश कुमार ने ये भी कहा कि मैंने 16 नमंबर को 7 घंटे गहन विचार किया और जान लीजिए ये शराब जान लेवा है कौन लोग मड़े हैं जिसने शराब पिया है जब बंदी है तो फिर उन्हें शराब पीने की जरूरत ही क्या है जब या लागू किया गया था उसी पाटी के एक नेता के पास मध निशेद विभाग था ताज्यूब होता है कि एक से दो निता किस तरह से बोलते हैं शपत लिया था अब चाह रहे हैं कि दारू पिये यह सपस्ट हो जाना चाहिए कि यदि शराब पियोगे तो मरोगे कोई ना कोई गड़बर शराब देगा और वह शराब पियोगे तो मरोगे इसको प्रचालित करना चाहिए और शपत सबने लिया था सिर्फ हमने नहीं लिया था सदन से लेकर शरक तक सबने शपत लिया था वही इन सब बातों को कहते हुए नितीश कुमार आगे बढ़ें और बोले कि मीडिया वाले तरह तरह की बात रखते हैं उनसे पूछेगा यह क्या शराब पिना जरूरी है क्या शराब पिया जा सकता है लोग कहते हैं कि Alternative बनेंगे क्या Alternative बनेंगे शराब बंदी खत्म करके Alternative बनेंगे 2011 में नशामुक्ती को लेकर हम लोगों ने एक दिवस मनाया था 26 नमंबर को नशामुक्ती दिवस हमने ही नाम दिया था 2018 में WHO ने शराबबंदी को लेकर बहतर रिपोर्ट दी थी कोट में बताया गया था कि 30 लाख लोगों की मौत देश में शराब से हो रही थी इन्हीं सब बातों का जिक्र करते हुए नितिश कुमार ने शपत ग्रहन में कहा कि अब हम लोग शपत ग्रहन ले रहे हैं और इसे अब सुचारू रूप से चलाएंगे एक बार और मन बना लि और बिहारियत से स्वरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बा उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़बर रूप मुफ्त में मिल जए अगर रूप पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग क चाहता नहीं तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवादी